नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide guru पर। दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं ये रेलवे का प्रैक्टिस सेट पेपर है। रेलवे में 40 नंबर की Gk आ रही है। Gk में साइंस, करंट अफेयर्स और Ga के पार्ट आएंगे, जिसमें Polity भी इंक्लूड रहती है। लास्ट ईयर जो रेलवेज के एग्जाम हुए थे उसमें 7 नंबर की Polity पूछी गई थी और 7 नंबर की हिस्ट्री भी पूछी गई थी। बाकी आपके करंट अफेयर्स और जनरल नॉलेज के हर सब्जेक्ट के 2 नंबर 4 नंबर के क्वेश्चन कुल मिला के 40 नंबर टोटल बने थे। तो इस वीडियो में मैं आपके लिए केवल और केवल Polity पढ़ा रहा हूँ। Polity के 30 क्वेश्चन हैं और ये तीसों के 30 क्वेश्चन रेलवे के हर दिन के एग्जाम में पूछे गए प्रैक्टिस में से निकाल के हम आपके लिए लेकर आए हैं। जो रेलवे ने आंसर शीट जारी की थी उसी आंसर शीट में से निकाल कर Polity के ये 30 क्वेश्चन हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो। ये वीडियो आपको भी एक टेस्ट की तरह लगाना है और हम टाइमर भी देंगे आपके लिए 5 सेकंड का समय देने के लिए, सोचने के लिए। और टाइमिंग देख लीजिए, हर दिन 6 बजे, 7 बजे और 10 बजे आपके लिए प्रैक्टिस सेट में पर मिलेंगे। अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बता ज़रूर दीजिएगा कि आपको वीडियो ओपन करने के बाद कैसा लगा, क्वेश्चंस कैसे लगे, क्या स्कोर रहा। कम से कम थोड़ा अपना कमेंट ज़रूर शेयर करिएगा। जो भी इस वीडियो को देखे कमेंट ज़रूर करके बताए कैसा लगा वीडियो। स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, टाइमर यहाँ ऊपर कर देते हैं हम। तो सबसे पहला स्क्रीन पर क्वेश्चन है कि Bhartiya samvidhan के किस अनुच्छेद के तहत लोकसभा में अनुसूचित जातियों और जनजातियों के लिए आरक्षण दिया जाता है? इस प्रश्न के लिए क्या उत्तर हो जाएगा? राइट आंसर बताना है, बतलाइए क्या उत्तर होगा। चलिए देखते हैं। तो Bhartiya samvidhan के अनुच्छेद 330 के तहत, अनुच्छेद 330 के तहत लोकसभा में अनुसूचित जातियों और जनजातियों के लिए आरक्षण दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह का न्याय क्षेत्र किस न्यायालय की देख रेख में आता है? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह का न्याय क्षेत्र जो है पोर्ट ब्लेयर में कलकत्ता हाईकोर्ट की सर्किट बेंच जो है वो इसका न्याय करती है। तो ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप के न्यायिक क्षेत्र का काम कौन सा न्यायालय करता है? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप के न्यायिक क्षेत्र का न्यायालय कौन करता है? तो ये करता है Kerala high court. Right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। सुप्रीम कोर्ट के जजों की संख्या को कौन बदल सकता है? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट के जजों की संख्या को कानून के द्वारा संसद बदल सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में कार्य करने के लिए व्यक्ति को उच्च न्यायालय में कम से कम कितने वर्ष तक काम करना चाहिए? क्या उत्तर होगा बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में काम करने के लिए व्यक्ति को उच्च न्यायालय में कम से कम 10 वर्ष तक काम करना होगा। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। दिल्ली को एनसीटी राष्ट्रीय राजधानी प्रदेश samvidhan के किस संशोधन से बनाया गया? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो दिल्ली को samvidhan के 69वें संशोधन के तहत राष्ट्रीय राजधानी प्रदेश का दर्जा मिला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर अगला प्रश्न। भारत में तीन स्तरीय पंचायती प्रणाली कितनी जनसंख्या के ऊपर वाले राज्यों में है? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो भारत में तीन स्तरीय पंचायती राज प्रणाली जो है 20 लाख से ऊपर की जनसंख्या वाले राज्यों में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन राज्यपाल को उसके कार्यकाल से हटा सकता है? क्या उत्तर हो जाएगा? चलिए देखते हैं। तो राज्यपाल को प्रेसिडेंट साहब उसके कार्यकाल से हटा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। निम्नलिखित समुदायों पर विचार करना है आपके लिए। ये समुदाय दिए हैं, इन समुदायों पर विचार करके क्वेश्चन का आंसर बतलाना है। इनमें से अल्पसंख्यक का दर्जा किसे मिला हुआ है? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो अल्पसंख्यक के दर्जे की बात हो रही है, तो यहाँ पर इन सभी के लिए सिख, बौद्ध, जैन, फारसी, इन सभी के लिए जो है अल्पसंख्यक समुदाय का दर्जा मिला है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। चुनाव आयोग के बारे में कौन सा कथन सही है? इस क्वेश्चन का आंसर आपको देना है। राइट आंसर क्या है इसमें से बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो जो ऑप्शन बड़े होते हैं आप चाहें तो वीडियो बीच में रोक सकते हैं, आगे आने वाले क्वेश्चंस में आप ऐसा कर लीजिएगा। तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? चुनाव आयोग के बारे में कौन सा कथन सही है? तो राइट आंसर है इसमें छः साल का कार्यकाल रखने वाले सदस्यों का समावेश होता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कथन जो है ये सही कथन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर क्वेश्चन आपसे पूछा गया है samvidhan के निम्नलिखित अनुच्छेदों पर ध्यान देना है आपके लिए और इसके अनुसार कौन सा सही है कौन सा गलत है ये आपको बतलाना है। क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो samvidhan के निम्नलिखित अनुच्छेदों पर ध्यान देना है और इनमें से जो है ऑप्शन नंबर एक दो तीन जो है ये सही है, राइट आंसर है। बहत्तर राष्ट्रपति के क्षमा शक्ति, 143 सुप्रीम कोर्ट के सलाहकार क्षेत्राधिकार, 360 वित्तीय आपातकाल। ऑप्शन नंबर फोर जो है अटॉर्नी जनरल की शक्तियां, ये सही नहीं है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जो है वन दो और माफ करिएगा ऑप्शन नंबर बी एक दो तीन, ये सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है।
Bhartiya samvidhan की छठी अनुसूची किन चार राज्यों में अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशा-, प्रशासन और नियंत्रण से संबंधित है? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो Bhartiya samvidhan की छठी अनुसूची जो है ये असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम। अब असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम कौन से ऑप्शन में है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा option number B, Assam, Meghalaya, Tripura, Mizoram इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। भारत के संविधान के निम्नलिखित अनुसूची में से कौन सा राज्य बनाने के लिए संशोधित किया जाता है? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो भारत के संविधान की अनुसूचियों में से पहली अनुसूची जो है राज्य, नया राज्य बनाने के लिए संशोधित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। भारत का संविधान भारत के सुप्रीम कोर्ट को केंद्र और राज्यों के बीच विवादों का निर्णय किस क्षेत्र के तहत लेने का अधिकार देता है? यहां पर क्या उत्तर होगा? चलिए देखते हैं। तो भारत का संविधान जो है भारत के सुप्रीम कोर्ट को केंद्र और राज्यों के बीच विवादों का निर्णय लेने का अधिकार वास्तविक न्यायाधिकार के क्षेत्र में देता है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। इनमें से कौन सा राष्ट्रपति चुनाव के लिए चुनावी कॉलेज का हिस्सा है लेकिन उसकी अपील के लिए कार्यवाही में भाग नहीं लेता है? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा राज्य विधानसभा जो होती है, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर राज्य विधानसभा जो होती है इसके चुनावी कॉलेज का हिस्सा है लेकिन उसकी अपील के लिए कार्यवाही में भाग नहीं लेती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर अगला प्रश्न। स्वर्ण सिंह समिति ने किसकी सलाह दी थी? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो स्वर्ण सिंह समिति जी, स्वर्ण सिंह समिति ने जो है Bhartiya samvidhan में मौलिक कर्तव्यों को शामिल करने की सलाह दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। लोकसभा का सर्वाधिक सीट अनुसूचित जनजाति को किस प्रदेश में आरक्षित है? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो लोकसभा की सर्वाधिक सीटें अनुसूचित जनजाति के लिए जो है मध्य प्रदेश में आरक्षित हैं, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। निम्नलिखित कार्यकर्ता या अधिकारियों को प्राथमिकता के अपने संबंधित क्रम के अनुसार आपको व्यवस्थित करना है, कौन कौन से नंबर पर आएगा? इस प्रश्न के लिए क्या उत्तर होगा बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, पहले आएगा पहले नंबर पर राज्यों का गवर्नर, फिर आएगा दूसरे नंबर पर फिर प्रमुख राष्ट्रपतियों और प्रमुख राष्ट्रपतियों और उप प्रधानमंत्री, फिर आपका आएगा ऑप्शन नंबर ए, एक दो तीन सही क्रम में प्राथमिकता के अनुसार व्यवस्थित है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर, अगले प्रश्न पर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विषय सातवीं अनुसूची की समवर्ती सूची में है? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन आपसे पूछा गया है सातवीं अनुसूची की समवर्ती सूची में कौन सा विषय है, तो वन इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, ये रहा स्क्रीन पर। उपराष्ट्रपति को हटाने का प्रस्ताव किसमें पेश किया जा सकता है? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो उपराष्ट्रपति को हटाने का प्रस्ताव केवल राज्यसभा में पेश किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। सीमा प्रबंधन विभाग किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? क्या उत्तर होगा? चलिए देखते हैं। तो सीमा प्रबंधन मंत्रालय जो है या सीमा प्रबंधन विभाग जो है ये गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। क्षेत्रफल के हिसाब से भारत की सबसे बड़ी लोकसभा क्षेत्र कौन सा है? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो क्षेत्रफल के हिसाब से अगर देखा जाए तो लद्दाख जो है भारत की सबसे बड़ी लोकसभा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। निम्नलिखित में से किन राज्यों में विधान परिषद है? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए ये बतलाना है आपको। बतलाइए राइट आंसर क्या है। चलिए देखते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा विधान परिषद उत्तर प्रदेश में है, बिहार में है, जम्मू कश्मीर में है। तो यहाँ पर एक दो चार ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अंडमान निकोबार आदिवासी जनजातियों का संरक्षण के लिए संशोधन विनिमय विनियमन 2012 संविधान के अनुच्छेद 240 के तहत जारी किया गया। ये अनुच्छेद जो है केंद्र शासित प्रदेशों में जो जनजातियां हैं उसके संरक्षण से संबंधित है। अच्छा, तो क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, ये नियम जो है जनजातियों में से किसकी रक्षा करेगा, कौन सी जनजाति की रक्षा करेगा, इनमें से क्या उत्तर हो सकता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो ये नियम जो है जरवास जनजाति की रक्षा करेगा अंडमान निकोबार द्वीप में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। निम्नलिखित में से कौन सा आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत गठित राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया निधि का संचालन करता है? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा केंद्रीय गृह मंत्री ये कार्य करते हैं, ऑप्शन नंबर बी यहाँ सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। केंद्रीय बजट की बात करेंगे यहाँ पर, तो केंद्रीय बजट में शामिल गैर वोट योग्य शुल्क या चार्ज किए गए व्यय में शामिल है, क्या क्या इसमें से उस व्यय में शामिल है? राइट आंसर आपको बतलाना है। इन चार ऑप्शन में से, इन पांच ऑप्शन में से कौन से सही है कौन सा गलत है ये बताना है। क्या उत्तर हो जाएगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो क्वेश्चन बहुत लंबा था, मैंने बोला था आप वीडियो बीच में रोक लिया करें। तो यहाँ पर ये सभी के सभी सही हैं। संसद के घरों के प्रेसिडिंग अधिकारियों की वेतन और भत्ते, सुप्रीम कोर्ट और उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों के वेतन और भत्ते, कैग की सैलरी और भत्ते, सुप्रीम कोर्ट के सेवानिवृत्त न्यायाधीशों की पेंशन, उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीशों की पेंशन, तो ये सभी केंद्रीय बजट में शामिल गैर वोट योग्य शुल्क या चार्ज किए गए व्यय हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। Bhartiya samvidhan के द्वारा दिए गए निम्नलिखित मौलिक अधिकारों के कारण गैर अनुदान अल्पसंख्यक संस्थानों को आरटीआई अधिनियम के दायरे से बाहर रखा गया है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो कौन से अनुच्छेद के तहत रखा गया है? तो अनुच्छेद तीस ए के तहत रखा गया है, तीस वन के तहत रखा गया है। गैर अनुदान अल्पसंख्यक अनुसंस्थान संस्थान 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 जो हैं उनको आरटीआई अधिनियम के दायरे से बाहर रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। भारत के निर्वाचन आयोग के चुनाव से कौन सा चुनाव संबंधित नहीं है? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो भारत के निर्वाचन आयोग के चुनाव से जो है राज्य पंचायत और नगर पालिकाओं के चुनाव संबंधित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। संविधान के अनुच्छेद 123 किससे संबंधित है? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो संविधान का अनुच्छेद 123 राष्ट्रपति के अध्यादेश से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। राष्ट्रपति पूरे देश में या इसके किसी भी हिस्से में अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रीय आपातकाल की किस स्थिति में घोषणा कर सकता है? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह, इन दोनों में ही राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर सकता है। राइट आंसर है ए एंड बी, दोनों सही हैं।
अगला प्रश्न देखते हैं, सबसे बड़ा न्यायिक क्षेत्र किस उच्च न्यायालय का है? इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। नेक्स्ट क्लास आपकी नेक्स्ट वीडियो में आगे के क्वेश्चंस मिलेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ऑन कर लीजिए। लाइव क्लास भी होता है चैनल पर। अगर आप लाइव क्लास पढ़ना चाहते हैं तो टाइम टेबल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अगर नहीं मिल रहा है आपके लिए टाइम टेबल तो कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। पर डे लाइव क्लास होता है, आप रोज आ सकते हैं। क्या स्कोर रहा वीडियो के बारे में, क्या आपका कमेंट है, ज़रूर शेयर करिएगा। तो चलिए दोस्तों, मुलाकात होगी अगले वीडियो में फिर से। बहुत बहुत धन्यवाद। जल्दी से आपकी जॉब लगे, मेरी शुभकामनाएं आपके साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।